दिली में हिंसा के कारण होने वाली तबाही का मंजर तो सब ने देखा, लेकिन कुछ और भी है जो लोग देख तो नहीं पाए, लेकिन उसका असर दिली में खास करके बच्चों पर काफी गहरा हुआ है। हिंसा को लेकर उनके मन में डर बैठ गया है हिंसा के कारण उनकी पढ़ाय बिल्कुल नहीं हो पा रही थी और वो इस चिंता में थे कि वो एक्जाम कैसे देंगे छात्रों का ये भी कहना था कि उन्होंने सोशल मीडिया और टीवी से भी दूरी बना ली है क्योंकि सोशल मीडिया और टीवी से लगातार दिल्ली हिंसा की खबरे मिल रही थी जिससे चात्रों में डर भर गया हिंसा से ध्यान हटाने के लिए बच्चे ग्रूप डिसकशन का सहारा ले रहे है हाला कि भयावे और डरावने माहौल से बाहर निकलने में शिक्षक और मातपिता भरपूर सहयोग कर रहे है दरसल हिंसा के कारण विद्यारतियों और उनके अभिभावकों के लिए सबसे बड़ी चिंता ये है कि कहीं बोड परिक्षा परिणाम पर दंगी का असर ना पढ़ जाए साइकलोजिस्ट का कहना है कि छात्र छात्राओं के सिर पर पहले से ही परिक्षाओं में अच्छा प्रदर्शन करने का बोज होता है और ऐसे में हिंसा उनके मन में डर्वा तनाओ को बढ़ाती है परिक्षा के दोरान विध्यारती हिंसा की खबर सुनकर विशलित हो जाते हैं और ध्यान को पूरी तरह से केंदरित नहीं कर पाते है इसके साथ ही विद्यार्ती निराशा के भी शिकार हो जाते हैं लिहाजा इन सब से बचाने के लिए बच्चों को मोबाईल और सोशल मीडिया से दूर रखना चाहिए ऐसे में विशेशग्यों की माने तो बच्चों की मानसिक सिर्था को बढ़ाने और शैक्षनिक संसाधुनों का उपयोग करने के लिए अभिभाव को वह स्कूल प्रशासन के बीच सहयोग की आवश्यक्ता है मातपिता को हिंसा के दुश्प्रभाव से बच्चों को बचाने के लिए घर पर एक सकरात्मक वातावरन विक्सित करने की कोशिश करनी चाहिए क्योंकि हिंसा का सबसे ज्यादा प्रभाव बच्चों पर पड़ता है ब्योरो रिपोर्ट दिली तक